शुसेना प्रमुकुदु ठाकरी गुरुआ शाम को मुख्यमंतरी पत की शपत लेंगे ऐसा पहली बार हो रहा है जब ठाकरे परिवार का कोई सदर से मुख्यमंतरी बन रहा है ऐसे में शुसेना की और से पूरी कोशिस की जा रही है कि इस शपत ग्रहण समारों को एतिहासिक बनाया चाए यही कारण है कि कई बड़े नेताओं को निवता भेजा जा रहा है इसमें कई राज्यों के मुख्यमंतरी और विपक्षी नेता भी शामिल है शिवाजी पार्क में करी 70,000 से अधिक कुर्सियां लगाई जा रही है वहीं एक बड़े मंच पर महमानों के लिए 100 से अधिक कुर्सियां लगाई गई है माना ज़ाराई की शपत ग्रहन के लिए सकता है रहुल गानी के आने पर अभी भी सस्पेंस बना हुआ है क्योंकि शपत ग्रहन में अब कम ही वक्त बचा है ऐसे में उन नेताओं को नेता दिया जा रहा है जो मॉंबई पहुंश सके अभी NCP प्रमुक शरणपवार महमानु की लिश फाइनल कर रहे हैं जिसके बाद फोन कॉल आना शुरू हो जाएगा शिसेना नेता संजराओद ने मंगलवार को भी बयान दिया था कि वो शपत ग्रहन समारोग के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ग्री मंत्री अमिश शाह को भी नियता भेजा जाएगा हालागी अभी ये कंफर्म नहीं है कि पार्टी की और से उन्हें निमंत्रण दिया जाएगा या नहीं अगर निमंत्रण जाता है तो क्या राश्टी इस्तर के नेतास में शामिल होंगे इस पर हर किसी की नजर रहेगी गुर्वाज शाम छे चालिस वजे उदो ठाकरे महराश के मुख्य मंत्री पत की शपत लेंगे शपत ग्रहण समारो मुंबाई के शिवाजी पार्क में होगा जो शिसेना के लिए काफी मायने रखते हैं उदो ठाकरे के साथ कई मंत्री भी शपत ले सकते हैं उदो ठाकरे के शपत ग्रहा समारो को लेकर शिवाजी पार्क में तैयारियों के लिए BMC के कमिशनर और अधिकारी पुलिस अधिकारी शिवाजी पार्क पहुँचे हैं करीब सत्तर हजार कुर्सियां शिवाजी पार्क में लगाई जाएंगी इसके अलावा 6000 स्कॉयर फिट का मंच बनाये जाएगा जिस पर 100 कुर्सियां लगाई जाएंगी पतायशा रहा है कि 20 LED लगाई जाएंगी ताकि लोग जो शिवाजी पार्क के अंदर ना आपाएं शिवाजी पार्क में छैत्रपती शिवाजी महराज के स्टेचु के ठीक आगे ये मंच बनाये जा रहा है ये वही जगे है जहाँ पर शिसेना हर साल दशेरे वाली दिन अपना बड़ा प्रोग्राम करती है और ये परंपरा बाल ठाकरे के समय से चली आ रही है अपना प्रोग्राम करती है